मोधी सरकार ने युवाओं के लिए पिचारा खोल दिया है शिक्षा और रोजगार से लेकर कई सेक्टर में तौफों की भरमार लगा दी है नमस्कार भारत एक्स्प्रेस देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ बबीता रेखवार बजट में निर्मला सीता रमण ने 2024 और 25 में हर साल 25,000 चात्रों की मदद के लिए मौदल कोशल रिन रियोजुना में संशोधन का प्रस्ताव दिया है इसके तहट घरेलू संस्थानों में उच्छ शिक्ष्रा के लिए 10 लाख रुपे तक रिन के लिए इए वाउचर हर साल 1,000,000,000 चात्रों को सी दिर्विन राश्री के 3% की वाश्रिक ब्याद छूट के लिए दिये जाएंगे वितमंत्री निर्मला सीता रमण ने कहा मुझे 2,000,000,000 करोड रुपे की केंद्रिये परिवय के साथ 5 वर्षों में 4,000,000,000 एक करोड युवाओं के लिए रोजगार कोशल और अन्य अफसरों की सुविधा के लिए पांच योजनाओ और पहलो के प्रधान मंत्री पैकेज की घूशुना करते हुए खुशी हो रही है इस वर्षों हमने शिक्ष्रा, रोजगार और कोशल के लिए 1,48,000,000,000 करोड रुपे का प्रावधान किया है इसके साथ ही देश के युवाओं के लिए इस बजट में वितमंत्री ने जो एलान किया है उसके अनुसार रोजगार और कोशल प्रशिक्ष्रण से जुड़ी 5 योजनाओं के लिए 2,00,000,000 करोड रुपे की राश्ट्री रखी रखी गई है इसे 500 टॉप कंपनियों में 5 करोड युवाओं को इंटरंश्रिप देने का प्रावधान भी है इसके साथ ही पहली जॉब जॉइन करने वाले युवाओं के लिए 15,000 की तीन किष्ट सीधे EPFO अकाउंट में दी जाएगी बजट भाशर में वितमंत्री निर्मला सीतर अमर ने बताया कि पहली नौकरी वालों के लिए 1,00,000 रुपे से कम सालरी होने पर EPFO में पहली बार रजिस्टर करने वाले लोगों को 15,000 रुपे की मदद तीन किष्टों में मिलेगी वहीं महिलाओं और लड़कियों को ला पहुचाने वाली योजनाओं के लिए 3,00,000 करूर रुपे की राज़्टों का प्रस्ताफ दिया गया है साधी पुर्वोतर श्रेत्र में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की 100 से अधिक श्राखाएं स्थापित की चाएंगी नमस्कार